इस भैंसे का कीमत कितना है?
25 करोड़ रुपया।
25 करोड़ की ये भैंसे है।
19 बार इंडिया चैंपियन बन चुका।
19 बार इंडिया चैंपियन बना।
19 बार मेरे पास इसके हर प्रमाण मेरे पास है।
हाँ।
इसने मेरा पूरे देश में, वर्ल्ड में नाम करवा दिया, सभी जानते हैं मेरे को इसी की वजह से।
अच्छा, 25 करोड़ में देखा जाए तो 50 फॉर्चूनर गाड़ी हो जाएगा, कई लग्जरी गाड़ियां हो जाएगा, उसको छोड़कर ये भैंसे आप क्यों रखे हैं?
फॉर्चूनर अपने देश में कितनी होंगी, लाखों फॉर्चूनर होंगी, लेकिन virat bull अकेला ही पूरे देश में है। उसी दिन का मेरे बेटे का जन्मदिन है, उसी दिन का एक ही दिन ये पैदा हुए थे दोनों।
मतलब आपके बेटे का जब जन्म हुआ उसी दिन ये भी पैदा हुआ।
हाँ जी, दोनों का एक ही दिन का है इनका।
हाँ,
उसका नाम आर्यव्रत रखा, इसका विराट रख दिया।
मतलब अपने बच्चे जैसा इस भैंस को आप मानते हैं ना?
दोनों के बि-, बिल्कुल जी, दोनों को एक जैसा लग, मानता हूँ मैं।
हाँ हाँ, लेकिन ये तो जानवर है ना,
नहीं, जानवर और सबके लिए होगा, मेरे लिए तो मेरा बेटा ही है ये।
बेटा मानते हैं आप भैंस।
बिल्कुल, मैं अपने परिवार का एक सदस्य मानता हूँ। इसको दूध भी पिलाया जाता है, मक्खन भी खिलाया जाता है।
हाँ हाँ,
अभी सेब का सीजन शुरू हो गया है, अभी डेली इसको 10 किलो सेब खिलाई जाएंगी।
अगर कोई 25-30 करोड़ रुपया दे तो आप नहीं बेचेंगे?
नहीं, मैं इसको कभी नहीं बेचना चाहता।
30-40 करोड़ अगर कोई दे तो?
वैसे तो चाहे आप 1 अरब रुपया बोल दो तो इसके आगे तो जीरो ही बढ़ती जाएंगी ना, लेकिन मेरी ना ही है।
मतलब एक अरब रुपया, एक अरब रुपया देने के बाद भी आप नहीं बेचेंगे।
जिस चीज को बेचना ही नहीं तो उसका सवाल करना भी बेकार।
हाँ। दोस्तों, आपने हरियाणा की एक कहावतें खूब सुनी होगी, जिसके घर काली उसके घर हर रोज दिवाली। जी हाँ, अभी हमारे साथ जिस भैंसे को आप देख रहे हैं ये साधारण भैंसे नहीं है, बल्कि ये 19 बार ऑल इंडिया चैंपियन बन चुका है और इसका कीमत अब जब आप जानेंगे तो आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगा। इस भैंसे का जो कीमत है वो 25 करोड़ है, यानी कि 50 फॉर्चूनर के बराबर है। बाकी हमारे साथ भैया, इनसे हम बात करेंगे। राम राम,
नमस्कार सभी देशवासियों, पशुपालक किसान भाइयों, मेरा नमस्कार।
कैसे हैं आप?
बिल्कुल बढ़िया।
अच्छा ये बताइए, ये कौन से भैंसे हैं जिसके बारे में मुझे पता चला गूगल पे भी सर्च करने पर कि ये जो भैंसे हैं 19 बार चैंपियन बन चुका है।
ये मुर्रा नस्ल का बुल है जो कि 19 बार इंडिया चैंपियन बन चुका है।
हाँ, 19 बार इंडिया चैंपियन बन चुका
19 बार मेरे पास इसके हर प्रमाण मेरे पास है।
है। हाँ, अच्छा, क्या प्रमाण है?
इसके सर्टिफिकेट, शील्ड, मेडल और इनाम राशि सब मेरे पास प्रमाणित है।
हाँ, ये सारा चीज ये जीत चुका है।
हाँ जी,
अच्छा ये बताइए कि इस भैंसे को आप कब से रखे हैं?
बचपन से ही मेरे घर पे ही मेरी भैंस ने ही जन्म दिया था इसको।
अच्छा, मतलब बचपन से ही रखे हैं। कितने साल हो गए?
11 साल की उम्र हो गई।
11 साल के हैं। अच्छा भैया ये बताइए कि इस भैंसे का कीमत कितना है?
25 करोड़ रुपया वो लग चुके हैं इसको 25 करोड़।
25 करोड़ की ये भैंसे है। हाँ, ऐसा क्या है इसमें?
इसमें ये यही खास बात है, सुंदरता है, एक ये शरीफ हो जाता है, और मेन बात ये है जो इसकी प्रोजनी आती है, बच्चे आते हैं, कटड़ी फर्स्ट टाइमर 18 से 24 लीटर तक दूध पे गई हुई है, जो आज मेरे को कहने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये पूरे देश में रिजल्ट आ चुके हैं।
हाँ। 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 अच्छा, 25 करोड़ में देखा जाए तो 50 फॉर्चूनर गाड़ी हो जाएगा, कई लग्जरी गाड़ियां हो जाएगा, उसको छोड़कर ये भैंसे आप क्यों रखे हैं?
फॉर्चूनर अपने देश में कितनी होंगी, लाखों फॉर्चूनर होंगी, लेकिन virat bull अकेला ही पूरे देश में है।
हाँ, अकेला ही है, ऐसा कोई दूसरा नहीं है।
नहीं, विराट दूसरा कोई virat bull नहीं है जो इस जैसे रिजल्ट और इतनी प्रख्याति हासिल कर चुका है।
हाँ। हाँ, क्या क्या मतलब हासिल किया है?
इसने हर चीज हासिल किया, शोहरत है, पैसा है, है, इज्जत है, हर चीज। इसने मेरा पूरे देश में, वर्ल्ड में नाम करवा दिया, सभी जानते हैं मेरे को इसी की वजह से।
मतलब एक भैंसे की वजह से आपकी जो चर्चा है पूरे देश में हो रही है, इसीलिए मतलब इसे रखना आप काफ़ी पसंद करते हैं।
हाँ जी।
मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों के पास जब इतने महंगे भैंसे रहे तो शायद वो बेचकर बड़ी बड़ी लग्जरी गाड़ियाँ खरीद लेंगे, मकान बड़े से खरीद लेंगे, लेकिन आपको भैंसे का जो ये शौक काफ़ी ज़्यादा है और इसीलिए इसका नाम भी आप virat bull रखे हैं।
हाँ, ये बचपन से ही सोच रखा था मैंने। उसी दिन का मेरे बेटे का जन्मदिन है, उसी दिन का एक ही दिन ये पैदा हुए थे दोनों।
मतलब आपके बेटे का जब जन्म हुआ उसी दिन ये भी पैदा हुआ।
हाँ जी, दोनों का एक ही दिन का है इनका।
हाँ,
उसका नाम आर्यव्रत रखा, इसका विराट रख दिया।
मतलब अपने बच्चे जैसा इस भैंस को आप मानते हैं ना?
दोनों के बि-, बिल्कुल जी, दोनों को एक जैसा लग, मानता हूँ मैं।
हाँ हाँ, लेकिन ये तो जानवर है ना,
नहीं, जानवर और सबके लिए होगा, मेरे लिए तो मेरा बेटा ही है ये।
बेटा मानते हैं आप भैंस।
बिल्कुल, मैं अपने परिवार का एक सदस्य मानता हूँ इसको।
हाँ, अब सोचिए कि भैया को जो है अपने बुल से जो है विराट से काफ़ी प्रेम है और इसीलिए इनका कहना है कि अपने ये भैंसे को जो है कहीं ना कहीं बेचना भी नहीं चाहते हैं। अच्छा, मान लीजिए 25 करोड़ रुपए का जो है यहाँ पर बोली लग रहा है इस भैंसे के लिए, अगर कोई 25-30 करोड़ रुपया दे तो आप नहीं बेचेंगे?
नहीं, मैं इसको कभी नहीं बेचना चाहता।
30-40 करोड़ अगर कोई दे तो?
वैसे तो चाहे आप एक अरब रुपया बोल दो तो इसके आगे तो जीरो ही बढ़ती जाएंगी ना, लेकिन मेरी ना ही है।
मतलब एक अरब रुपया, एक अरब रुपया देने के बाद भी आप नहीं बेचेंगे?
जिस चीज को बेचना ही नहीं तो उसका सवाल करना भी बेकार है।
हाँ हाँ, मतलब नहीं बेचेंगे कभी।
हम्म? मैं अपने घर के किसी सदस्य को नहीं अपने से दूर करना चाहता।
हाँ, मतलब घर के।
ये भी एक मेरा घर का सदस्य है।
हाँ, अच्छा, आप कितने भैंस को यहाँ पर पाले हुए हैं
अभी मेरे पास बारह से पंद्रह पशु तक रखता हूं मैं,
और कितने सालों से?
ये सत्रह अठारह साल से।
17-18 साल से आप 12 पशुओं को यहाँ पर पालन करते हैं। अच्छा, अक्सर हरियाणा में आने के बाद ज़्यादातर जो है लोग यहाँ के भैंस पालते हैं। आ, क्या कारण है कि सबसे ज़्यादा बहुत सारे लोग गाय का भी पालन करते हैं, लेकिन आप भैंस का ही पालन पसंद किए?
ये गायें भी हमारे पास, ये हमारे हरियाणा वासियों है, सब मिट्टी से जुड़े हुए इंसान हैं हरियाणा में। और ये एक हमारा शौक लगा लो, ये अपना इसीलिए रखते हैं जिससे अच्छा दूध भी मिलता है, घी मक्खन हर चीज़ मिलती है और शौक है ये हमारा अच्छी नस्ल का पशु तैयार करना रखना।
हाँ हाँ, बाकी भैंस को और भैंसे को हम देखते हैं कि चारा वगैरह जो भी होता है वो खिलाया जाता है, इसे वही चीज़ खिलाया जाता है, कुछ डिफरेंट होता है?
नहीं, इसको इसकी डाइट सभी पशुओं से अलग है।
क्या क्या खिलाते हैं आप?
इसको दूध भी पिलाया जाता है, मक्खन भी खिलाया जाता है।
हाँ हाँ
अभी सेब का सीजन शुरू हो गया है, अभी डेली इसको दस किलो सेब खिलाई जाएंगी।
हाँ, मतलब जैसे लोग अपने खाने को खाते हैं जिस तरीके से उन्हीं सारी चीज़ों को खिलाया जाता है ना, दूध, मक्खन, घी सब चीज़ देते हैं ना।
गाजर वगैरह, मेडिसिन। हाँ जी बिल्कुल, हाँ जी बिल्कुल।
अच्छा, और यही कारण है कि इसका हेल्थ भी काफ़ी बेहतर है।
हाँ, सुबह उठ के इसकी
आ, खिलाने पिलाने में एक महीना में कितना खर्च हो जाता है?
साठ सत्तर हजार तो मैक्सिमम हो ही जाता।
साठ से सत्तर हजार आप इस भैंसे को एक महीना में खिलाते हैं, तो साल भर में तो काफी ज्यादा हो जाता होगा, छह सात लाख पहुंच जाता होगा ना।
को, कोई बात नहीं, हमें इससे कोई वो नहीं है जी, क्यों यही कमा रहा है, खा रहा है और हमें भी प्रॉफिट दे रहा है।
अच्छा, लोग देखकर आपको ये भी सोच रहे होंगे जब आप 25 करोड़ की भैंसे रखे हैं और इतना खर्चा भी है पालने में, तो आपको फ- फायदा क्या होता है इससे?
फायदा ये होता है कि पूरे देश में इज्जत है, नाम है और ये इनकम कर रहा है हमारे घर पे अच्छी नस्ल, और पूरे देश को फायदा पहुंच रहा है इससे।
हम्म।
सबके पास अच्छी नस्ल के पशु तैयार हो रहे हैं, इसके बच्चे आ रहे हैं जो।
हाँ हाँ, मतलब अच्छे अच्छे नस्ल के जो पशु है वो इससे तैयार हो रहे हैं।
हाँ जी,
आ, कहीं बाहर भी जाता है क्या मेला वगैरह में, वहां भी कुछ हो, क्या होता है?
हाँ, ये तकरीबन हर साल में दस बारह बार तो बाहर जाता है, जो चैंपियनशिप होती है, कंपटीशन प्रदर्शनी है, वहाँ पे जाता है।
हम्म हम्म एक गद्दा भी आप दिखा रहे थे, लगभग उसका वेट जो है पचास केजी है, वो भी ये जीता हुआ है।
हाँ, वो इसने हैदराबाद जीती थी पचास किलो की गदा।
पचास किलो की गद्दा।
हिंदुस्तान का सबसे पहला बुल है virat bull gumbad, जिसने, जिसको गदा से सम्मानित किया गया है।
हाँ हाँ, गद्दा से भी सम्मानित किया गया है।
हाँ, पहला बुल है ये।
और सोने भी ये जीता है क्या? कितना सोना?
हाँ, सोना भी जी। वो तो जी हमने तो तोला नहीं, बाकी इसके गले में ही डाला था उन्होंने।
हाँ, तो वो सोना आप रखे हुए हैं।
हाँ जी, होगा दस तोले के करीब, तो
कितना वेट था उसका? दस तोले के करीब होगा, यानी कि केजी में अगर देखें तो सौ ग्राम ना।
वो सौ ग्राम होगा।
आ, इस भैंस के ले, लेकर अगर हम बात करें तो ये भैंसे जो है बाकी से काफ़ी डिफरेंट है, क्योंकि 19 बार ये चैंपियन बन चुका है और इसका कीमत जो है अब तक 25 करोड़ रुपया लग चुका है। और यही कारण है कि ये भैंसे जो है पूरे देश में चर्चा का विषय बना हुआ है और पूरे देश में आपका जो वीडियो है वो सोशल मीडिया पर वायरल भी होते रहता है, तो काफ़ी खुशी मिलता है देखकर।
हाँ जी बिल्कुल जी, खुशी मेरे को तो है ही, मेरे तो घर पे है, बाकी और देशवासियों के भी फोन आते हैं तो सभी खुश होते हैं इसको देख के।
हाँ, लेकिन आपको नहीं लगता है कि ये भैंसे रखे हैं, इससे हमें क्या फ़ायदा होगा, हमें बड़ी बड़ी महंगी महंगी गाड़ियाँ खरीद लेनी चाहिए, आराम से घूमना चाहिए। अ, बहुत लोगों का वो शौक होता है। पे
गाड़ी तो हम अपने शौक के लिए रखते हैं, वो हमें अच्छी लगती है, पर virat bull को देख के तो सभी खुश होते हैं, ये सबको अच्छा लगता है।
हम्म हम्म सबको अच्छा लगता है।
हाँ जी,
बाहर जब भी जाता है लोगों को देखने, मतलब लोग देखने के लिए एकदम भीड़ उमड़ जाता है वहाँ पे।
जब ये कहीं भी फेस्टिवल में जाता है तो वहाँ पर भीड़ लग जाती है इसको देखने के लिए, इसके साथ फोटोग्राफी करवाते हैं, इसको देखते हैं, भीड़ लग जाती है वहाँ पर।
हाँ, कहीं भी जाता है। हम्म हाँ, आ, बाकी आप देख सकते हैं कि ये भैंसे जो है इसका नाम जो है बुल विराट रखा गया है और पूरे देश में जो भैंसा है इस समय चर्चा का विषय बन गया है, क्योंकि 19 बार इंडिया all india champion बनना वो भी आसान नहीं होता है।